Hello Cancer, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज हम देखने वाले हैं नेक्स्ट आपकी लव लाइफ में क्या होने वाला है, तो चलिए ये देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड कैंसर। पहले हम इससे देख लें, फिर हम कार्ड से भी देखेंगे, नहीं तो कहोगे मैम ये क्या ही मतलब <laughs> है ना। Let's see, universe please guide. The star, okay, पहला कार्ड आपके लिए स्टार है यहाँ पर। डेथ, ओके, चेंज सबसे पहले दिखाई दे रहा है। डेथ का कार्ड आ जाना मतलब दूसरे नंबर पे डेथ का कार्ड आना मतलब चेंज आने वाला है, बड़ा चेंज आने वाला है आपके लव लाइफ में। और स्टार का कार्ड है कि विश फुलफिलमेंट, मतलब या तो आप जैसा बंदा या बंदी चाह रहे थे वैसा आपको पर्सन मिलने वाला है, या आप चाह रहे थे मैनिफेस्ट कर रहे थे मेरा, मेरा पार्टनर वापस आ जाए, मैं वेट कर रहा हूँ या वेट कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि वो वापस आ जाए, तो वो वापस आ रहा है आपके पास। आपकी कोई विश फुलफिलमेंट हो रही है। लेट्स सी, हो सकता है बहुत समय से आप अपने सोलमेट को मैनिफेस्ट कर रहे हो तो वो सोलमेट भी आपके लाइफ में आता हुआ दिखा रहा है। द फूल, न्यू बिगनिंग है, बहुत सारे लोग के लिए न्यू बिगनिंग है। तो मैं ये कहूँगी कि ये पास्ट पर्सन होने के कम चांसेस हैं, न्यू पर्सन होने के ज़्यादा चांसेस हैं। लेट्स सी बॉटम में क्या है। द डेविल, बहुत हैंडसम, बहुत ही ब्यूटीफुल पर्सन हो सकती है, या तो बहुत हैंडसम है या तो बहुत ब्यूटीफुल है, ठीक है। और, अ, कह लो बहुत कंट्रोलिंग है, बहुत डोमिनेटिंग है, मतलब गुड लुक्स, राइट। और, अ, ये भी दिखाई दे रहा है कि, अम, फ्लर्ट करना, ठीक है, मतलब आप फंस जाओगे <laughs> इनके चक्कर में। Play boy kind of energy भी हो सकती है। कैप्रिकॉन आया है यहाँ पे, एक्वेरियस भी हो सकते हैं, ठीक है। अ, ओके, स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं यहाँ पर। हम्म, बहुत हद तक ये कोई न्यू पर्सन है जो आपके लाइफ में आने वाला है, या तो ये आपके प्यार में गिरने वाला है या आप प्यार में गिरने वाले हो। ज़ीरो, यस, न्यू बिगनिंग, एकदम शुरू से शुरुआत कर रहे हो उस पर्सन के साथ आप, ठीक है। तो एक बहुत बड़ा चेंज आपके लव लाइफ में आता दिखाई दे रहा है। And star is wish fulfilment, जैसा पर्सन आप चाह रहे थे, जिस तरह का इंसान चाह रहे थे कि यार ऐसा हो मेरा सोलमेट, ऐसा हो मेरा पार्टनर, वैसा पार्टनर आपके लाइफ में आ रहा है। हो सकता है पहले आप मत ना पहचान पाओ उनको, बट ये वो सब चीज़ें जैसे आप चाहते ना मेरा पार्टनर मेरे लिए ये करे वो करे, वैसा इंसान आपकी लाइफ में आता हुआ दिखाई दे रहा है। विश फुलफिलमेंट है जो कि, ठीक है। आइए देखते हैं, फूल का कार्ड मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस एकदम बहुत बुरी तरीके से प्यार में गिरना, तो या तो ये पर्सन आपके प्यार में बुरी तरीके से गिरेगा या तो आप गिर जाओगे, दोनों में से कोई एक। एंड यहाँ पे फ्लावर जो है ना, फ्लावर ये इंपॉर्टेंट मुझे दिखाई दे रहा है। ये पर्सन आपको फ्लावर दे के यहाँ प्रपोज करे या आप इन्हें फ्लावर दो, जब मतलब जब एहसास हो जाता है ना प्यार का कि हाँ प्यार हो चुका है, तो ये एक जेस्चर आप शो करो रोज़ से, फ्लावर से, ठीक है। ओके, लेट्स सी, एक चीज़ जो और मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि या तो ये पर्सन अपने होम टाउन से दूर हो सकता है या आप दूर हो सकते हो या ट्रैवल के दौरान आप दोनों मिल जाओ, ये भी चांसेस हैं। तो इस तरह के चांसेस आपके लिए बनते हुए दिख रहे हैं, पर ये आपके लाइफ में कहीं ना कहीं न्यू बिगनिंग है। एंड विश फुलफिलमेंट है ये पर्सन। आइए देखते हैं और क्या है, क्या ज़ोडिएक साइन हो सकता है इस पर्सन का। ओके, क्या ज़ोडिएक साइन हो सकता है इस पर्सन का? कैप्रिकॉन, ओके, हमने बात की थी, डेविल का कार्ड भी आया था, तो कैप्रिकॉन आया ही है। लेट्स सी और क्या है यहाँ पर। टॉरस, ओके, टॉरस है ये, टॉरस हो सकते हैं आपके पार्टनर। एंड नेक्स्ट ये देख लेते हैं पाइसीज, पाइसीज हो सकते हैं। बॉटम में देख लेते हैं क्या एनर्जी है। एक्वेरियस, यहाँ भी एक्वेरियस है, यहाँ भी एक्वेरियस है, तो कोई एक्वेरियस भी हो सकता है जिनसे आप डील करो। अब यहाँ पे नंबर सेवनटीन है, थर्टीन है, ज़ीरो है, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ओके, आइए देखते हैं यूनिवर्स प्लीज़ गाइड, कौन आ रहा है या क्या होने वाला है। हो सकता है कि आप अपनी लाइफ में किसी प्रॉब्लम से प्रॉब्लम देख रहे हो, आप अपने पार्टनर के साथ ही डील कर रहे हो, ऑलरेडी अपने पार्टनर के साथ डील कर रहे हो, लेकिन इश्यूज़ देख रहे हो, बहुत इश्यूज़ आ रहे हैं, तो यहाँ पे चेंज आता दिखाई दे रहा है और आपके पार्टनर वापस आ सकता है आपके पास। देख लीजिए जिस तरह से ये है ना, ऐसा लगता है वापस घूम के आपके पास वापस आ रहा है और न्यू बिगनिंग चाह रहा है, ठीक है। तो अगर आप अपने पार्टनर से ऑलरेडी डील कर रहे हो और उसमें बहुत सफ़र कर रहे हो और आपके पार्टनर का जो जोडियक है वो ऐसे ही है, एक्वेरियस है, कैप्रिकॉन है, टॉरस है, पाइसीस है, तो मैं देख रही हूँ यहाँ पे कि ज़रूरी नहीं पर कुछ लोगों का अगर एग्जैक्टली मैच कर रहा है कि सेम हाँ यही जोडियक के मेरे पार्टनर हैं, ठीक है, हो सकता है ये उनका मून साइन हो या सन साइन हो, तो वो वापस आ सकते हैं आपके पास घूम के, क्योंकि ऐसा लगा ना लौट के बुद्धू घर को आए, तो वैसा ये ये दिखाई दे रहा है द फूल का कार्ड, ठीक है। तो ये पर्सन घूम घाम के वापस आपके पास आ रहा हो, समझ चुका हो कि आ, बाहर कुछ रखा नहीं है, जो है यही है वो, तो उसको ये रियलाइजेशन हो जाए, ठीक है। क्योंकि डेथ का कार्ड है ना, तो चेंजेस हैं, तो उसका माइंडसेट चेंज हो रहा है, आपके लव लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं। यस, ओके, मुझे यहाँ पे एक इमेच्योर एनर्जी भी आ रही है, कोई इमेच्योर है, मतलब हो सकता है जो आपका पर्सन आ रहा है या तो वो कम एज का हो, चांसेस हैं, या तो थोड़ा सा इमेच्योर हो सकता है लव वव के मामले में, ठीक है।
Maturity, oh my God. अच्छा, हम इमेच्योर की बात किया, हम मैच्योरिटी का कार्ड आ गया, बॉटम देख लेते हैं क्या है। सोलमेट, तो ठीक है कैंसर, आपके सोलमेट यहाँ पे आ रहे हैं। सोलमेट आ, हो सकता है ये मैच्योर हो, पढ़ने लिखने में बहुत तेज़ हो, लिखने का शौक़ हो, ठीक है, पर लव के मामले में फिर भी इन्हें नहीं पता कि एक्सप्रेस कैसे करते हैं, या कभी इनको प्यार नहीं हुआ इस तरीके से डीपली, तो अब शायद ये आपके प्यार में पड़ जाएंगे बुरी तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है ये पर्सन बहुत ही ब्लेस्ड है, ठीक है, इनको लिखने का शौक़ होगा या पढ़ने लिखने का, रिसर्च स्कॉलर, प्रोफेसर, इस तरह का टीचर, इस तरह के होंगे। हो सकता है इनका लाइफ पाथ नंबर थ्री हो या इनका बर्थडे थ्री हो, ठीक है, इस तरह के पर्सन ये हो सकते हैं, ठीक है। एंड काफ़ी मैच्योरली ये बिहेव करते होंगे, है मैच्योर, पर प्यार का ए बी सी डी भी नहीं आता, इस तरह के लोग होते हैं। तो ये वैसे काइंड ऑफ पर्सन है जिनको प्यार का ए बी सी डी भी नहीं आता, बट येस ये है मैच्योर, काम, वर्कोहॉलिक और करियर ओरिएंटेड कह लीजिए, ठीक है, ये उस तरह के हैं जिन्होंने बहुत मोटी मोटी बुक पढ़ी हो, <laughs> ठीक है, उस तरह के पर्सन हैं। इनका फोकस एंड कंसंट्रेशन बहुत ही अच्छा है, ठीक। तो ऐसा कोई पर्सन ये मैं देख पा रही हूँ। Let's see और जानते हैं। या तो मैं देख रही हूँ कि अगर आपका पार्टनर ने गलती की थी, आपको वो छोड़ के गया था आपका बंदा या बंदी <laughs> जो भी है, तो उसने जो लेसन लेने थे ना वो ले लिए। जो उसने इमेच्योरिटी पहले दी, मैंने कहा ना लौट के बुद्धू घर को आए, तो जो इमेच्योरिटी पहले उसने दिखाई थी अब वो मैच्योरिटी इस पर्सन के अंदर आ गई है, इसने अपना लेसन ले लिया है, ठीक है, spirits ने इसको गाइड कर दिया है, वापस आपके पास भेज दिया है। तो इस तरह की सिचुएशन भी बनते हुए मुझे दिख रही है, ठीक है। Let's see, देखो क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो ये सोलमेट के कार्ड में भी आप ट्रांसफॉर्मेशन देख रहे हो, डेथ का कार्ड आएगा, ट्रांसफॉर्मेशन देख रहे हो, कुकून से ये बटरफ्लाई बन चुके हैं, मतलब आप दोनों के जो लेसन्स थे ना वो ले लिए गए हैं, ठीक है। तो ये इनमें कुछ बदलाव आया है, ठीक। अगर ये पर्सन वापस आ रहा है तो ये कुछ बदल कर आ रहा है कुछ लोगों के लिए, बहुत लोगों के लिए ये न्यू पर्सन ही है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड इस पर्सन को लेकर। Okay, love marriage, love marriage and मुझे दिखाई दे रहा हो सकता है इस, इस पर्सन का कास्ट कल्चर कुछ अलग हो, ठीक है, और या तो अपब्रिंगिंग्स अलग है, या दूसरे कंट्री के हैं, आप दूसरी कंट्री के, इनके बिलीफ्स, इनकी चीज़ें अलग हैं, आपकी अलग हैं, ठीक है। तो डिफरेंस दिख रहा है। एंड मुझे लव मैरिज भी कुछ लोगों के लिए लव मैरिज दिखाई दे रही है। एक होगा बहुत सिंसियर सा, एक होगा एकदम झल्ला सा या झल्ली सी, मैडस लव, ठीक है। तो यहाँ पे कहता बहुत मैच्योर पर्सन है और एक है खूब झल्ला या झल्ली सी लड़की या लड़का है, ठीक है। ऐसी शादी, ऐसा कपल बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, और बहुत प्यारा है। लव मैरिज मुझे होती हुई दिखाई दे रही है, तो हो सकता है कि ये पर्सन से आपकी लव मैरिज हो, या तो फिर आप अपने पार्टनर से ही आपकी लव मैरिज होगी, ठीक है। अगर आप ऑलरेडी डील कर रहे हो लेकिन इश्यूज आ रहे हैं, बट लव मैरिज यहाँ है, मैं आपको बता दूँ।
ठीक है, ओके लेट्स सी और क्या है यहाँ पर। या हो सकता है पहले से ही आप लोग ने मैरिज कर रखी हो, ठीक है। ओके आइए देखते हैं। मैरिज, मैरिज वाले लोग भी देखते भाई, उनका भी सेपरेशन होता है, तो हो सकता है पहले से आपने मैरिज कर रखी हो या लव मैरिज हो रही, मतलब एक तरह से कुछ लोगों का क्या होता है ना, अगर अरेंज भी हो रही होती ना तो उसको लव कर लेते हैं, उनको पहले इतना गहरा प्यार हो जाता है एक दूसरे से कि वो एक तरीके से लव मैरिज की तरह लगने लगती है, देखा होगा आपने, ठीक है। आइए देखते हैं। ओ गॉड, टेम्परेंस, ये जो प्यार है ना, ये जो इमोशन है ना, ये दोनों साइड से है, ये सोलमेट है, ये यिन एंड यांग है। Okay let's see, yin and yang, दोनों तरफ वैसे इमोशन है, दोनों जगह वो प्यार दोनों तरफ है। क्यूरियस एंड इंस्पायरिंग लव, मुझे लगता है कि आप लोग मिल कम पाते हैं एंड आप लोग चैटिंग के थ्रू, मैसेजेस के थ्रू ज़्यादा आप दोनों की बात होती है, या फिर आप सोशल मीडिया पे इनसे मिले हों, ये भी चांसेस है, ठीक है, या तो मैट्रिमोनियल साइट पे मिले हों, ये भी चांसेस हैं, ठीक है। एंड ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस होगा आपको जानने के लिए, हो सकता है ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्रभावित हो, इम्प्रेस हो, ये भी चांसेस है। लेट्स सी और क्या कार्ड है यहाँ पर। ओके, इमोशंस दोनों जगह है, वैसे सेम इमोशंस, मतलब अगर आप फील कर रहे हो दोनों। ओके, हो डिस्प्यूट एंड सैबोटाज, हो सकता है कि आप दोनों के बीच में बहुत लड़ाई होती है या हुई है। डिस्प्यूट एंड सैबोटाज, छोटी-छोटी बातों पे नोक-झोंक आप लोग की हो सकती है, रूठना मनाना हो सकता है, ठीक है, स्पेशली फीमेल की तरफ से। ऐसी बात नहीं वो फीमेल जानबूझ के बांधेगी नहीं, ज़रूर कुछ गलती भी इन्होंने साहब ने की होगी, ऐसी नहीं वो, अ, बांधेगी या परेशान करेगी या फिर सवाल पूछेगी, या ज़रूर इससे सवाल पूछने वाली है। अब ये बताओ जो फ़ोन में मुझे तुम्हारे चैट्स मिले हैं वो किसके साथ थे? <laughs> लाइक दिस समथिंग ना, इसने पकड़ ली है, इसके, इसके लिए बाँध के उसको बैठा दिया है कि अब चलो बताओ। तो छोटे-मोटे झगड़े कहना हो सकते हैं, हो सकता है इस पर्सन को आप पहले से जानते हो, आपने लव मैरिज की हुई है ना, आप दोनों के झगड़े वगड़े चल रहे हैं, पर मैं बता दूँ शायद आप दोनों सेम पेज पे हो या तो एक दूसरे को मिरर कर रहे हो, ठीक है, ये भी चांसेस है कि एक दूसरे को मिरर कर रहे हो। लेकिन मैं बता दूँ अगर आप अभी मिले हो, जैसा आप लोग की मैरिज वगैरह का कुछ फिक्स हो रहा है, मैरिज होने वाली है, तो मैं बता दूँ दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करोगे, दोनों के अंदर फीलिंग्स रहेंगी, बट यही वाली एक इशू जाके फंसेगा, चूँकि है आप एक दूसरे को, अ, सैबोटाज करोगे या फिर कह लो कि शक करना, इनसिक्योरिटी होना, ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके रिश्तों में थोड़ी सी अनबन लेके आएगी। क्यों? क्योंकि हो सकता है आप दोनों वर्क, वर्किंग हो या फिर आप दोनों वर्क प्लेस में हो या कॉलेज में मिले हो, ठीक है, तो थोड़ी सी इनसिक्योरिटीज़ रह सकती हैं कि अपने पार्टनर को लेके कि कहीं चला ना जाए, किसी कोई और उसको ना मिल जाए या किसी और से बात करे तो अजीब सा फील होने लगना, ठीक है, ये, ये आपको ऐसी वर्क प्लेस पे या कॉलेज वगैरह पे मिल सकता है ये पर्सन। तो यस, मुझे बहुत हद तक दिख रहा है कि ये प्रोफेसर, स्कॉलर, इस तरह का बंदा हो सकता है या बंदी हो सकती है। लेट्स सी क्या है यहाँ पे, डिप्रेशन। ओके, ये एक काम करो आप बस ना इनसिक्योरिटी निकाल दो ना तो कोई इशू ना हो, रिफ्लेक्शन हो। माय गॉड, मुझे ऐसा लग रहा है शायद आप पहले से ही इस पर्सन को जानते हो और डील कर रहे हो, क्योंकि ये पर्सन ने शायद आपको डिप्रेस किया है। और रिफ्लेक्शन मुझे लग रहा है कि सोच रहे हो, एक दूसरे को मिरर कर रहे हो। पहली बात तो एक दूसरे को मिरर कर रहे हो, दोनों एक ही पेज पे हो, जैसा आप फील कर रहे हो सेम आपका पर्सन भी फील कर रहा है, अगर पहले से जानते हो तो, ठीक है। एंड मुझे दिख रहा है कि शायद अभी डिप्रेशन में हो या आगे भी थोड़ा ये ऐसा मौसम रह सकता है आपके डिप्रेशन का, पर आप लोग इस रिश्ते के बारे में सोचोगे कि इसको मौका देना है कि नहीं देना है, ठीक है। हो सकता है आप लोग की लड़ाइयाँ झगड़ा प्रॉब्लम इश्यूज चल रहे हो, ठीक है। तो ये समय पे आपका जो है ना, ये समय, ये समय समझ लीजिए, अ, कहने को ये एंड ये फिफ्टीन डेज़ जुलाई के, मे बी फिफ्टीन डेज़ से फिर भी कम, आपको ये सोचने में जाएगा कि इस रिश्ते के साथ करना क्या है, या फिर आप दोनों मिरर कर रहे हो। मतलब अगर आप सोचना चाह रहे हो ना मेरा पार्टनर क्या फील कर रहा है, कैसा फील कर रहा है, past life, actually past life connection है, इसलिए ट्रिगर कर रहे हो एक दूसरे को, ठीक है। हो सोलमेट, पर इश्यूज आ रहे हैं आप दोनों के रिश्ते में, और ये इनसिक्योरिटी है, सिर्फ और सिर्फ इनसिक्योरिटीज़ आप दोनों के भीतर की। टेम्प्टेड, ओके, आप में से कुछ लोग बहुत टेम्प्ट हो सकते हैं, ये टेम्प्ट हो रहे हैं या आप टेम्प्ट हो रहे हो, एक दूसरे से हो रहे हैं या इधर उधर कहीं हो रहे हो, ठीक है। पर चाहे जितना टेम्प्ट हो लो, अगर ये पर्सन के लिए आप दोनों की फीलिंग्स मतलब ज़्यादा हो सकता है, आपका पर्सन टेम्प्ट हो रहा है इसलिए आप दोनों के बीच में थोड़े इश्यूज हो रहे हैं, झगड़े हो रहे हैं, तुमने उस लड़की की पोस्ट क्यों लाइक की, हाँ ये सारे इश्यूज़ मतलब, ठीक है। तो इतनी छोटी छोटी बात पे आप लोग का झगड़ा या मुंह फुलाना हो सकता है, क्योंकि मैंने बोला इनसिक्योरिटीज़ हैं इस रिश्ते में, ठीक है। खोने का डर, डर बहुत है खोने का, ठीक है, दोनों तरफ से है, मैं एक को नहीं कहूँगी, दोनों तरफ से। इस वजह से ये डिस्प्यूट्स होंगे, सैबोटैज होंगे, ठीक है। ओके, तो ये जो भी कनेक्शन है ये पास्ट लाइफ कनेक्शन है, एंड मे बी आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हो सकते हो अगर मिरर करें एक दूसरे को। नहीं तो मैं देख पा रही हूँ अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट में हो तो ये पर्सन, अ, डिप्रेस है, ठीक है, डिप्रेस है, और रिफ्लेक्शन ये सोच रहा है कि इस रिश्ते में से करना क्या है, या इसको आपके पास आना है कि नहीं आ रहा, ये सोच रहा है इस समय पे। रि-, अ, इसके दिमाग में वो बातें चल रही जो आपके, आप और उनके साथ लास्ट टाइम हुई होगी, ठीक है, या आप दोनों ने जो स-, जो पल बिताए हैं साथ में वो इसके दिमाग में ज़्यादा चल रहा है इस समय पर, ठीक है। किसी बात का डिप्रेशन हो सकता है, अगर ये पर्सन आपसे दूर है, लॉन्ग डिस्टेंस पे, तो डिप्रेशन है, इस चीज़ का बुरा लग रहा है, काश सा-, साथ में होते, या ऐसे कोई ऐसा मैसेज या कुछ ऐसा देख लिया आपके फ़ोन में, चैट्स या कुछ ऐसा जिसकी वजह से ये डिप्रेस हो सकता है, या नो कॉन्टैक्ट में हो इसलिए तब भी ये परेशान है अपने लाइफ में। तो कुछ पास्ट लाइफ कनेक्शन है, सोलमेट आप हो लेकिन एक दूसरे को ट्रिगर कर रहे हो, सिखाओगे एंड ट्रांसफॉर्मेशन एक दूसरे के जीवन में लेकर आओगे, ठीक है। आप दोनों एक दूसरे को बदलने में मदद करोगे, एक दूसरे की हेल्प करोगे, ठीक है। लड़ोगे भी, प्यार भी बहुत रहेगा। तो ये थी आपकी रीडिंग यहाँ पर। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.